ओम शांति। आज आपका 104 दिन का वरदान और इस महावरदान में परमात्मा ईश्वरी वरदान में हम एक रहस्यमय बात सीखने वाले हैं, जिसके द्वारा हमारे मन की स्थिति सदा ही ऊँची रहे और साथ ही साथ हम जिसके बारे में जो अच्छा सोचें उसको भी कल्याण हो, उसका भी जीवन अच्छा बने और सुखदाई बने। तो बाबा आज कहते क्या हैं इस मनसा सेवा के बारे में देखें जरा। तो परमात्मा कहते हैं इस वरदान में मनसा के महादान द्वारा, मनसा मतलब माइंड, माइंड मतलब आपके संकल्प, आपके सोच के महादान के द्वारा। हम सोचते हैं कि हम केवल धन के द्वारा किसी की मदद कर सकते हैं या तन के द्वारा किसी की मदद कर सकते हैं, लेकिन परमात्मा ने कहा है कि आप जब भी दुनिया में या किसी को भी या दुनिया में बहुत बड़े तरीके से किसी को अगर दुख हो रहा हो, अशांति फैल रही हो, जैसे आज फैल रही है कोविड के कारण, तो आप मनसा के द्वारा भी सेवा कर सकते हैं और आप उसमें शक्तियां, गुण सब कुछ आप दे सकते हैं। ये राज परमात्मा ने हमें खोले हैं। तो परमात्मा कहते हैं मनसा के महादान, तो एक तो दान हुआ धन का, लेकिन परमात्मा ने मनसा मतलब माइंड के द्वारा संकल्पों का दान जो कहा है उसको महादान कहा है। उसके द्वारा हर संकल्प की सिद्धि प्राप्त करने वाले, हर संकल्प की सिद्धि प्राप्त करने वाले, कि जब आपने सोचा वो आपके जीवन में बहुत फटाफट जल्दी से हो जाएगा, कि प्राप्त करने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भवा। तो इसमें आज हमारे लिए पॉजिटिव थॉट क्या है? मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूं, क्योंकि मैं किसकी संतान हूं? मैं सर्वशक्तिवान परमपिता परमात्मा की संतान। अब देखा जाए तो हम सोचते हैं सर्वशक्तिवान होने के कारण मतलब क्या हुआ कि हम सोचते हैं कि परमात्मा ने मुर्दे को जिंदा कर दिया, परमात्मा ने बीमार इंसान को ठीक कर दिया, परमात्मा ने किसी व्यक्ति के घर में बच्चा नहीं हो रहा तो उसको बच्चा दिलवा दिया, या परमात्मा ने इस दुनिया में जो भी पाप करने वाले हैं उनका सर्वनाश कर दिया है, उनको खत्म कर दिया। तो परमात्मा कहते हैं वो मेरा कार्य नहीं है, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूं और मास्टर सर्वशक्तिवान का बच्चा हूं मैं। तो परमात्मा ने मुझ बच्चे को क्या बताया? परमात्मा ने बताया कि मैं इस दुनिया में पतित आत्माओं को पावन बनाने की शक्ति रखता हूं। तो ये सीख परमात्मा ने हमें दी। मैं इस दुनिया में पांच तत्वों को पावन बनाने की शक्ति रखता हूं। तो हम चाहे जितना भी एयर पॉल्यूशन के बारे में बात करें, चाहे हम जितना भी कहें कि पानी बिल्कुल पॉल्यूटेड हो चुका है, इसको पवित्र बनाए, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि वो सब कुछ तुम कर नहीं पाओगे जब तक तुम अपने मनसा मतलब अपने थॉट्स को पवित्र नहीं करते हो। क्योंकि हमारे जो संकल्प हैं, संकल्प शक्ति से ही सारी सृष्टि रची जाती है। और साइंस भी आजकल बोल रही है कि आपके जो संकल्प हैं, आपकी जो संकल्प की तरंगे हैं, वो सारी तरंगे भी पाँचों तत्वों में जाती हैं। तो आप सोचें कि आपके थॉट सबसे पहले बाहर जाने से पहले पहले कहाँ जा रहे हैं? आपके थॉट सबसे पहले आपके शरीर को इफ़ेक्ट करते हैं। आपके थॉट्स जितने पवित्र होंगे, जितने सुंदर होंगे, उसके अनुसार आपके शरीर के एक एक एटम को, एक एक अणु को असर पड़ता है। तो आप सोचें कि आपके संकल्पों का सिर्फ़ इस शरीर को नहीं, चारों तरफ़ आत्माओं को और चारों तरफ़ के पाँच तत्वों को भी असर पड़ता है। आप एक वातावरण बना सकते हैं अपने घर का, मधुर और अपने दुनिया का। लेकिन उसके लिए क्या करना है? मनसा सेवा। तो बाबा कहते हैं विस्तार में, जो बच्चे मनसा द्वारा शक्तियों का दान करते हैं तो एक तो हो गया कि आपने किसी को मुख से कुछ अच्छा बोला, लेकिन आपने अंदर से अच्छा नहीं सोचा तो वो शक्ति दान नहीं हो पाएगी। तो परमात्मा कहते हैं, मन और मुख एक बराबर होने चाहिए। तो जो सोचा, पवित्र सोचा, पवित्र सोचो और पवित्र बोलो, तब जाकर के किसी का भला होगा। तो परमात्मा कहते हैं कि मनसा के द्वारा जो बच्चे मनसा द्वारा शक्तियों का दान करते हैं, उन्हें मास्टर सर्वशक्तिवान का वरदान प्राप्त हो जाता है। तो किसी चीज़ का जब हम दान करते हैं तो परमात्मा कहते हैं वो चीज़ तुम्हारे जीवन में बढ़ती जाती है। तो हम किसी को दुआएँ दें तो हमारे जीवन में दुआएँ लगती हैं, बददुआएँ दें तो हमारे जीवन में बददुआएँ लगती हैं। तो मैं अगर किसी को बोलूँ कि आपके जीवन में सुख शांति हो, आपके जीवन में सहन शक्ति बढ़े, आपके जीवन में सही क्या है, गलत क्या है, उसकी परखने की शक्ति बढ़े, आपके जीवन में आप निर्णय करने की शक्ति बढ़ाएँ, आपका जीवन सफल हो, आप पवित्र भोजन खाएँ, आपका जीवन में आप पवित्र सोचें। अगर मैंने ये किसी के लिए सोच दिया मेडिटेशन के टाइम पर या किसी के लिए मैंने इस प्रकार से प्रे किया, तो ये भी एक वरदान देना जैसा हो गया। तो वरदानी सोच भला हो, उसको सद्बुद्धि आए, उसके जीवन में समृद्धि आए, उसके जीवन में शीतलता आए। तो ये सारे जो वरदान हैं, ये पहले लगते किसको हैं? सोचा था मुझ आत्मा ने, मेरे मन ने ये संकल्प बनाए, तो सबसे पहले इसका फायदा हुआ किसको? मुझ आत्मा को। तो मेरी वाइब्रेशंस अच्छी होंगी, आपके जीवन में स्वस्थ अच्छा हो, आपके जीवन में आपका शरीर बिल्कुल ही अच्छे से चले, हर अर्जा पुर्जा आपका ठीक रहे, आपकी हड्डियाँ ठीक रहें, आपकी आँखें, कान, मुख, हर चीज, आपका दिल, आपका पेट, आपकी टांगे, हर चीज ठीक ठाक चले। ये छोटी छोटी बातें भी सोचना किसी के बारे में, ये भी एक हो गया वरदान जैसा, और दुआएँ हो गई ये। तो परमात्मा कहते हैं जो बच्चे मनसा द्वारा शक्तियों का दान करते हैं उन्हें मास्टर सर्वशक्तिवान का वरदान प्राप्त हो जाता है।
क्योंकि मनसा द्वारा शक्तियों का दान करने से संकल्प में इतनी शक्ति जमा हो जाती है जो हर संकल्प की सिद्धि प्राप्त होती है। सिद्धि मतलब कि वो चीज आपके जीवन में होने लगती है। तो इसलिए कहते हैं दुआएँ दो, दुआएँ लो। तो दुआओं में शक्ति प्रदान करो किसी को भी। अगर आपसे किसी से भी गलती हो गई है कि आपने कुछ गलत बोल दिया हो किसी को, या आप रूठ गए हो किसी से, या आपने कुछ उपशब्द बोल दिए हो, अपशब्द बोल दिए हो, तो आप उस समय उसको परिवर्तन कर दें MEDITATION में, और आप उन आत्माओं के लिए दुआएँ दें ताकि वो दुआएँ पहले किसको लगें, आप जानते हैं। तो परमात्मा कहते हैं वे अपने संकल्पों को जहाँ चाहे वहाँ एक सेकंड में टिका सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे जो वरदान देने वाले, जो किसी के भला सोचने वाले संकल्प होते हैं, वो बहुत पवित्र होते हैं और उनकी तरंगे बहुत हल्की होती हैं। लेकिन किसी का बुरा सोचने से क्या होता है, हमारी तरंगे बहुत फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, जिस कारण से हमारी एकाग्रता की शक्ति भी गलत होती है और हम अपने संकल्पों में सही क्या है गलत क्या है उसको हम उसका निर्णय नहीं ले पाते हैं। इसलिए दुआएँ देने से हमारे मन में एकाग्रता भी बढ़ती है। तो परमात्मा कहते हैं मन को एक सेकंड में टिका सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका मन टिके तो आप दुआएँ देना शुरू करें, चाहे जो भी व्यक्ति हो। संकल्प उनके वश होते हैं। संकल्प भी उनके क्या होते हैं, वश होते हैं। वे अपने संकल्पों पर विजयी होने के कारण चंचल संकल्प वाले को भी थोड़े समय के लिए अचल व शांत बना सकते हैं। इतनी शक्ति आती है कि आपके जो थॉट्स होते हैं, जब आपके खुद के स्टेबल होंगे तभी तो आप किसी को स्टेबिलिटी दे पाएँगे। तो आप जब किसी को दुआएँ देंगे, आपके चारों तरफ चारों घंटे आपके पास में अगर सिर्फ दुआएँ हैं किसी के बारे में, आप MEDITATION कर रहे हैं, दिन भर दुआएँ दे रहे हैं, तो आपके संकल्प दुआ वाले होंगे, आपके मन के अंदर चंचलता घट जाएगी और आप जो चाहेंगे उसकी आपको सिद्धि प्राप्त होगी, आपका कार्य भी फटाफट होंगे क्योंकि ये संकल्प पॉजिटिव होंगे। तो आप सोचें इस गहरी बात को और अपना कल्याण खुद ही करें। आत्मा अपना ही दुश्मन, आत्मा अपना ही दोस्त होता है, परमात्मा कहते हैं। तो अपना दोस्त बने। इसके साथ आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें और आपका मन भी शीतल हो, आपका हृदय भी शीतल हो। ओम शांति।